हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel MCC classes में आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Madhya Pradesh सामान्य ज्ञान। Madhya Pradesh सामान्य ज्ञान के हमें डेली दस क्वेश्चंस मिलेंगे। अब इनमें देखते हैं हम कितना अपन कर सकते हैं और कितना अपन नहीं कर सकते। इसको एनालिसिस कीजिए और एक क्वेश्चन आपको डेली चैलेंज क्वेश्चन के रूप में मिलेगा, तो उसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा। वो क्वेश्चंस आपके वीडियो के लास्ट में मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। आज का क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं Madhya Pradesh के वर्तमान खेल मंत्री कौन है? तो Madhya Pradesh के वर्तमान खेल मंत्री जीतू पटवारी हैं दोस्तों। कौन है? जीतू पटवारी। इनका जो चुनावी क्षेत्र है, विधानसभा क्षेत्र, ये लड़ते हैं मऊ से। कहाँ से लड़ते हैं दोस्तों? सॉरी, राऊ से लड़ते हैं। कहाँ से लड़ते हैं दोस्तों? राऊ से लड़ते हैं। इनका याद रखना। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान मुख्यमंत्री कमलनाथ कौन से नंबर के मुख्यमंत्री हैं? तो ये मुख्यमंत्री हैं दोस्तों अठारहवें नंबर के, Madhya Pradesh के अठारहवें नंबर के मुख्यमंत्री कमलनाथ जी हैं। और इन्होंने 17 नवंबर 2018 को शपथ ली थी मुख्यमंत्री पद की। अगला क्वेश्चन है, सेवना नामक वृक्ष Madhya Pradesh के किस जिले में अत्यधिक मिलते हैं? तो ये मिलते हैं दोस्तों सिवनी जिले में, यानी कि सेवना नामक एक वृक्ष है जो Madhya Pradesh के सिवनी जिले में बहुत अधिक मात्रा में मिलता है। सिवनी जिला दोस्तों जबलपुर संभाग में आता है और इस संभाग में टोटल आठ जिले हैं। अगला क्वेश्चन है, Madhya Pradesh का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार कौन सा है? तो Madhya Pradesh का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार विक्रम पुरस्कार है दोस्तों, और यह स्थापित हुआ था 1990 में। इसके तहत एक लाख रुपए की राशि दी जाती है। अगला क्वेश्चन है, Madhya Pradesh में कन्या विवाह योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो यह योजना 2006 में प्रारंभ की गई थी दोस्तों। कन्या विवाह जो थोड़े गरीब है इन लोगों की सहायता के लिए सरकार ने यह योजना स्थापित की थी। अगला क्वेश्चन, आईआईएम और इंडियन इंस्टीट्यूट, आईआईएम और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जिसे बोलते हैं भारतीय प्रबंधन संस्थान, Madhya Pradesh के किस जिले में है? तो ये Madhya Pradesh के इंदौर जिले में आता है दोस्तों, और इंदौर संभाग में भी आठ जिले हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंडोला महल कहाँ स्थित है? हिंडोला महल दोस्तों मांडू में स्थित है और ये धार जिले में आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से देश में Madhya Pradesh का स्थान कौन सा है? तो 2011 का पूछा है दोस्तों, इस पर टिक भी लगा है, तो इस दृष्टि से आपकी Madhya Pradesh की स्थान है छठवां। और अगर बात की जाए वर्तमान, तो वर्तमान में इसका स्थान है पांचवा, क्योंकि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का विभाजन हो गया। अगला क्वेश्चन है, Madhya Pradesh का राजकीय वृक्ष। Madhya Pradesh का राजकीय वृक्ष बरगद का वृक्ष है, जिसका साइंटिफिक नेम फिकस बेंगालेसिन्स है। क्या है दोस्तों? फिकस बेंगालेसिन्स। अगला क्वेश्चन है, किस नरसंहार को Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग कांड कहा जाता है? किस नरसंहार को Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग कांड कहा जाता है? तो यह है चरण पादुका नरसंहार। किसे बोलते हैं? चरण पादुका नरसंहार को। यह हुआ था 14 जनवरी 1931 को। जनरल फिशर ने वहां पे बैठे लोगों पे अंधाधुंध गोलियां चला दी गई थी, इसीलिए इसे Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग कांड कहते हैं। आगे बात करते हैं, आज का जो चैलेंज क्वेश्चन है दोस्तों, जो चैलेंज क्वेश्चन है वो हम बता रहे हैं, इस जो भी क्वेश्चन रहेगा इसका आंसर आपको कमेंट में देना है। क्वेश्चन है, मध्य कौन सा स्वतंत्रता सेनानी Madhya Pradesh से संबंधित नहीं है? यानी कि कौन से स्वतंत्रता सेनानी Madhya Pradesh से संबंधित नहीं है? ये क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में देना है। इसका आंसर हम कल बताएंगे जब भी आपका अगला वीडियो बनेगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट में बताएं, किस चीज़ की कमी है वो भी हमें बताएं, और हम किस चीज़ पे वीडियो बनाएं ये आप हमें बता सकते हैं कमेंट के माध्यम से। जो हमने टारगेट लिया है ये है आपका एमपी में mp police, MPSI और एमपीपीएससी का। जो भी आप इस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को देखें, इसे लाइक करें तथा जो भी विद्यार्थी इसको mp police, SI या पीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनमें शेयर करें। धन्यवाद दोस्त दोस्तों, अगला वीडियो जल्द आएगा।